हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं Vijay Education. आज मैं आपको जानकारी देने आया हूं uttarakhand bsc nursing के बारे में। उत्तराखंड से हेमवती नंदन बहुगुणा यूनिवर्सिटी यानी HNBU के द्वारा BSc nursing course में एडमिशन के लिए सेशन 2024 के एडमिशन फॉर्म कब आएंगे, uttarakhand bsc nursing course में एडमिशन कैसे होगा, कौन फॉर्म भर सकता है, कितने गवर्नमेंट कॉलेज और प्राइवेट कॉलेज हैं, पेपर का पैटर्न क्या है, प्रवेश परीक्षा के द्वारा एडमिशन मिलता है गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेज में, तो फिर प्रवेश परीक्षा का जो नया syllabus लागू हुआ है वो syllabus क्या है, इस पर मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने आया हूं। मेरे प्यारे साथियों, सबसे पहले हम बात करेंगे कि भाई उत्तराखंड में BSc nursing के गवर्नमेंट कॉलेज और प्राइवेट कॉलेज, इन कॉलेजों में एडमिशन के लिए ये HNBU university प्रवेश परीक्षा आयोजित करवाती हैं और बच्चों एडमिशन के लिए ऑनलाइन फॉर्म भी जारी करती है। BSc nursing course 4 वर्ष का डिग्री कोर्स है। BSc nursing 12th pass out bio के स्टूडेंट एडमिशन ले सकते हैं। BSc nursing course में जो बच्चे अभी 12th में स्टडी कर रहे हैं, जो अभी 12वीं में पढ़ रहे हैं या जो 12th complete कर चुके हैं, वो जैसे ही एडमिशन का फॉर्म आएगा एक महीने के बाद, वो आराम से इस कोर्स में एडमिशन के लिए फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। तो कुल मिला के BSc nursing 4 वर्ष का डिग्री कोर्स है। BSc nursing medical field का MBBS के बाद दूसरा सबसे अच्छा कोर्स है। आप ये भी कह सकते हो कि MBBS और BSc nursing में कोई बहुत ज्यादा फर्क नहीं है, लेकिन फर्क है तो ये बच्चों कि अगर आपका BSc nursing में गवर्नमेंट कॉलेज में सिलेक्शन हो जाता है या बच्चों आपका टॉप प्राइवेट कॉलेज में सिलेक्शन हो जाता है, तो BSc nursing complete होने के तुरंत बाद आपको बच्चों गवर्नमेंट जॉब मिल जाएगी, क्योंकि इस फील्ड में बेरोजगारी बिल्कुल नहीं है। बहुत अच्छा कोर्स है, लेकिन अभी तक लोगों को जानकारी नहीं है। तो इसलिए बच्चों और प्यारे अभिभावकों, मेरा निवेदन है कि आप BSc nursing के बारे में पूरी जानकारी लीजिए। इस वीडियो को शेयर करिए हर एक उत्तराखंड वासी तक, हर एक इस देवनगरी तक इस वीडियो को प्रसारित कीजिए। प्लीज मेरा निवेदन है, ये वीडियो हर एक घर तक, गांव तक, देहात तक पहुंचना चाहिए। तमाम गुरुजनों, कंप्यूटर संचालकों और जागरूक अभिभावकों और बच्चों, इस वीडियो को प्लीज आप शेयर करना। हमारे उत्तराखंड के बीएससी नर्सिंग के कॉलेज में एडमिशन के लिए फॉर्म आने वाले हैं। अब देखिए, बीएससी नर्सिंग कोर्स में एडमिशन के लिए जो प्रवेश परीक्षा होती है उसमें क्वेश्चन जो है वो किस प्रकार के आते हैं। तो ये आपका पेपर पैटर्न है उत्तराखंड BSc नर्सिंग प्रवेश परीक्षा का। बहुत ही आसान पेपर होता है, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में आपके क्वेश्चन आएंगे, तो मीडियम का कोई भी दिक्कत नहीं रहेगा। हिंदी माध्यम वाला बच्चा हिंदी में पढ़ के आंसर देगा, इंग्लिश माध्यम का बच्चा इंग्लिश में। आपके केमिस्ट्री के 20 क्वेश्चन, फिजिक्स के 20, बायो के 20, इंग्लिश के 20 और नर्सिंग एप्टीट्यूड के 20। टोटल आपके इस एग्जाम में क्वेश्चन कितने आएंगे भाई? 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एग्जाम भी कितने नंबर का होगा? 100 नंबर का होगा। बहुत ही इजी पेपर आता है, ऑब्जेक्टिव टाइप का एग्जाम होगा। एग्जाम किस प्रकार का होगा? ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा। कुल मिलाकर के अगर आप टॉप कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, अगर आप उत्तराखंड के टॉप गवर्नमेंट कॉलेज में या टॉप प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो आपको 100 में से 100 में से कितने नंबर लेके आने हैं भाई? अगर आप 60 तक अगर नंबर लेके आ जाते हैं तो आपको टॉप गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट होगा। और अगर बेटा आप जो हैं 55 तक या 50 प्लस नंबर लेके आते हैं तो आपको 50 से ऊपर नंबर लेके आते हैं तो आपको टॉप प्राइवेट कॉलेज जो है वो अलॉट हो जाएगा। तो इसलिए मेरा निवेदन है कि आपका टारगेट 60 प्लस नहीं, आपका टारगेट 75 प्लस रखना है। हमें 75 से ऊपर नंबर लेके आने हैं, ये टारगेट आपको रखना है उत्तराखंड BSc नर्सिंग प्रवेश परीक्षा के लिए। अब देखिए बेटा, अब मैं बात करना चाहूंगा कि हमारे उत्तराखंड में जो ये प्रवेश परीक्षा होगी है ना, इसमें syllabus जो है वो कहां से आने वाला है। तो बेटा syllabus आपका इंटरमीडिएट स्टैंडर्ड का syllabus आएगा। मतलब यह कि 11th और 12th की फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के क्वेश्चन आएंगे, और साथ ही साथ जो इंग्लिश की ग्रामर है वो 10th level की आएगी, है ना, बिल्कुल। और नर्सिंग एप्टीट्यूड में नर्सिंग से संबंधित हॉस्पिटल्स के बारे में, हेल्थ के बारे में, डिजीज के बारे में बेसिक बेसिक क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है ना, बिल्कुल। अब देखिएगा मेरे प्यारे साथियों, हमारे जो है उत्तराखंड में बीएससी नर्सिंग कोर्स करवाने वाले गवर्नमेंट कॉलेज कौन कौन से हैं, जो टॉप गवर्नमेंट कॉलेज है, मैं उसकी लिस्ट आपको बताना चाहता हूं। और आपका टारगेट होना चाहिए कि मुझे तो इन्हीं कॉलेज में एडमिशन चाहिए। देखिए, सबसे पहला जो कॉलेज है वो है state college of nursing Dehradun. इसके बाद में अगला है गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज हल्द्वानी। इसके बाद अगला है government nursing college new Tehri. फिर अगला गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज चंपावत। इसके बाद है गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज डोब श्रीकोट पौड़ी गढ़वाल। अगला है बच्चों गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज अल्मोड़ा। अगला है गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज गोपेश्वर और अगला है गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज पिथौरागढ़। ये बच्चों आठ जो गवर्नमेंट के कॉलेज हैं इनको हम बोलते हैं टॉप टॉप गवर्नमेंट कॉलेज हैं। ये हमारे सबसे बेस्ट कॉलेज हैं बीएससी नर्सिंग के, बेस्ट कॉलेज हैं। लेकिन बच्चों इनके अलावा भी उत्तराखंड के अंदर, इसके अलावा भी उत्तराखंड में कुछ ऐसे प्राइवेट कॉलेज भी हैं बेटा, कुछ ऐसे प्राइवेट कॉलेज भी हैं जिनके खुद के हॉस्पिटल हैं, जिनके खुद के क्या हैं, हॉस्पिटल हैं। और कुछ ऐसे प्राइवेट कॉलेज हैं जहां पर अगर आपका एडमिशन, ध्यान रखिएगा, अगर आप एग्जाम देते हैं और एग्जाम के बेस पर आपको प्राइवेट कॉलेज में भी बेटा एडमिशन मिलेगा। अगर प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन आप एग्जाम के थ्रू लेते हैं तो आपकी फीस जो है वो काफी कम लगती है, ठीक है कि नहीं? बिल्कुल जी। तो तैयारी में बच्चों अभी से आप लग जाइएगा। सर तैयारी करें कैसे और करें कहां से? तो देखिए बेटा, अगर आप uttarakhand bsc nursing की तैयारी करना चाहते हैं, अगर आप बीएससी नर्सिंग के गवर्नमेंट कॉलेज में या टॉप प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो इसके लिए आप Vijay Education app download करिए। Vijay Education ऐप में ब्रह्मास्त्र के नाम से आपको बेच मिलेगा। इस बेच में हिंदी माध्यम के बच्चों को हिंदी में और इंग्लिश मीडियम के बच्चों को इंग्लिश में तैयारी करवाई जा रही है। प्रॉपर चैप्टर वाइज क्लासें चल रही है, फिजिक्स की, केमिस्ट्री की, बायो की, इंग्लिश की, नर्सिंग एप्टीट्यूड की, क्योंकि नर्सिंग एप्टीट्यूड सब्जेक्ट आपने कभी नहीं पढ़ा होगा, हम वो भी पढ़ा रहे हैं, इंग्लिश ग्रामर भी पढ़ा रहे हैं। हम एकदम प्रॉपर प्रिपरेशन करवाएंगे, पूरे एग्जाम में आपको एकदम अच्छी तरह से जो है क्वालिफाई करवा देंगे। इसके लिए चैप्टर वाइज क्लासें हैं। इसके अलावा चैप्टर वाइज हम क्वेश्चन करवा रहे हैं, किस लेवल के क्वेश्चन आते हैं। हम प्रैक्टिस के लिए आपको डीपीपी बना के देते हैं, सेलेक्टिव क्वेश्चन। इसके अलावा हम मॉडल पेपर बना बना के ऐप में प्रैक्टिस करवा रहे हैं। Vijay Education ऐप के अंदर अगर आप ये कोर्स लेते हैं तो संडे टू संडे ऐप के अंदर फ्री टेस्ट सीरीज चलती है, जहां हम सेलेक्टिव क्वेश्चन आपको करवाते हैं जैसे एग्जाम में आते हैं। इसके अलावा रिवीजन सेशन चलता है, डाउट सेशन चलता है, है ना। और तो और बच्चों, जब आपका एग्जाम कंप्लीट हो जाएगा तो इन बैच में जो भी उत्तराखंड का बच्चा जुड़ेगा उसकी काउंसलिंग हम लोग फ्री में करवाएंगे। काउंसलिंग के लिए हम आपको गाइड करेंगे, आपके लिए कौन सा कॉलेज बेस्ट है, 60 नंबर पे, 65 पे, 70 पे कौन सा कॉलेज मिलेगा, कौन सा भरना चाहिए, कौन सा कॉलेज नहीं फिल करना चाहिए, पूरी जानकारी हम आपको देंगे। लेकिन बच्चों आपको एक बड़ा काम करना पड़ेगा और वो है स्टडी, वो है तैयारी, वो ईमानदारी से करनी पड़ेगी। आपको बच्चों आज से ही तैयारी के लिए संकल्प लेना है और बच्चों आपको याद भी रखना है कि मेरे लिए मेरे मम्मी पापा ने कितना समर्पण किया, कितना त्याग किया, कितना बलिदान दिया, मेरे लिए हर एक चीज के साथ समझौता किया। उन्होंने बहुत सारी चीजें खुद के लिए नहीं लेकर के आपके लिए खरीद के दी, आपकी पढ़ाई के लिए। बच्चों जब आपके मम्मी पापा ने हर एक संभव प्रयास किया तो क्यों ना आज हम तैयारी शुरू करते हैं मेरे दोस्तों। आज हम संकल्प लेते हैं कि हाँ हम मेडिकल लाइन में जाएंगे, हाँ हम बीएससी नर्सिंग के गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेंगे। तो इसके लिए अभी से आपको तैयारी में लग जाना है। तैयारी करते समय, पढ़ते समय, एडमिशन फॉर्म भरते समय, काउंसलिंग के समय कभी भी कोई भी दिक्कत होती है आप विजय एजुकेशन के इन हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। आपकी हर एक प्रॉब्लम यहां पर सॉल्व की जाएगी। इस प्रॉब्लम सॉल्व के लिए, काउंसलिंग के लिए विजय एजुकेशन आपसे कुछ नहीं लेगा। मैं चाहता हूं उत्तराखंड के अंदर बच्चों को जानकारी मिले, बच्चे जागरूक हो, गांवों तक, किसान परिवार के बच्चों तक, मिडिल क्लास फैमिली के बच्चों तक ये जागरूकता पहुंचे, है ना। तो बेटा ये नंबर आप नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। और बहुत से बच्चे पूछते हैं कि सर इस ब्रह्मास्त्र बैच में हम जुड़ना तो चाहते हैं लेकिन इसकी फीस क्या लगेगी। बेटा इस बैच में कुछ भी फीस नहीं लग रही है, हम केवल ऐप का चार्ज ले रहे हैं। 790 रुपये बेटा ऐप का जो चार्ज है वो हम आपसे ले रहे हैं, इसके अलावा और कोई चार्ज आपका नहीं लगेगा। कंप्लीट तैयारी 790 में ही हो जाएगी आपकी। ये सुनहरा मौका है, इस चांस को आप मिस मत करिए और आज ही इस बैच को ज्वाइन कर लीजिए। अगर आप खुद से ज्वाइन नहीं कर पा रहे हैं तो आप एक काम करिए, विजय एजुकेशन के नाम से अपने मोबाइल के अंदर ऐप डाउनलोड करिए, विजय एजुकेशन का ऐप डाउनलोड करके ऐप में आप अपना मोबाइल नंबर डाल दीजिए, फिर विजय टीम को कॉल करिए या इन नंबरों पे फोन पे या गूगल पे किसी और से जिससे भी आप भिजवाना चाहते हैं भिजवा दीजिए और फिर हमारी टीम को बोल दीजिए कॉल करके, वो आपके नंबर पे बैच एक्टिवेट कर देंगे। या दूसरा तरीका, आप ऐप में जाकर खुद ब्रह्मास्त्र बैच पे क्लिक करोगे तो आगे पेमेंट का ऑप्शन आएगा बेटा, और जैसे ही ऑनलाइन 790 रुपये पेमेंट हो जाएगा, ठीक है, तुरंत आपका बैच जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा, क्लासें स्टार्ट हो जाएगी बेटा। अब देखिएगा, मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं कि उत्तराखंड के अंदर इस बार जो बीएससी नर्सिंग के फॉर्म है, ठीक है, वो कब तक आने वाले हैं, इसको लेकर के भी मैं आपको थोड़ी जो है जानकारी देना चाहूंगा कि भाई फॉर्म कब आएंगे, है ना, एडमिशन फॉर्म जो है वो कब आएंगे। देखिए बेटा, एडमिशन फॉर्म की अगर अपन बात करें, एडमिशन फॉर्म की, तो लगभग मुझे ऐसा लगता है कि अप्रैल में अप्रैल में अपने एडमिशन फॉर्म आएंगे और प्रवेश परीक्षा जो है, है ना, उत्तराखंड में प्रवेश परीक्षा जो है वो अपनी जून में होगी बेटा। जून 2024 में जो है एंट्रेंस एग्जाम होगा, ठीक है कि नहीं? बिल्कुल जी। पिछले साल जो फॉर्म आए थे वो भी मैं आपको दिखाना चाहता हूं, देखिएगा। ये पिछले साल जो है फॉर्म निकले थे और ये बेटा अपनी वेबसाइट है, मैं आपको वेबसाइट भी दिखाना चाहता हूं, ठीक है ना। ये देखिएगा, ये हमारी HNBU Hemvati Nandan Bahuguna medical university की साइट है, आप देख सकते हैं। ये हमारी पूरी वेबसाइट आपके सामने है बेटा, ठीक है ना। ये वेबसाइट है, आप देख सकते हैं, ठीक है कि नहीं है? बिल्कुल जी, ये पूरी वेबसाइट है Hemvati Nandan Bahuguna medical university HNBUMU, है ना। आपको गूगल पे क्या लिखना है, HNBUMU, है ना। मैं आपको नोटिफिकेशन भी दिखाता हूं, जो पिछले साल का नोटिफिकेशन है वो आपका ये है, देखिए ये नोटिफिकेशन है, ये देख सकते हैं आप, उत्तराखंड BSc नर्सिंग प्रवेश परीक्षा, है ना। ये पिछले साल का नोटिफिकेशन है, देखिए आप, है ना। ये देखिए, ये वेबसाइट है बेटा, देखिए W W W H N B U M U dot S C dot in, इस वेबसाइट से फॉर्म भरे जाएंगे, ठीक है, बिल्कुल जी। अब देखिए पिछले साल फॉर्म कब निकले थे वो हम देखते हैं। पिछले साल जो फॉर्म निकले थे वो अप्रैल में निकले थे, है ना। अप्रैल में नोटिफिकेशन आया था बेटा, अप्रैल के लास्ट में, और आपके फॉर्म भरे जाने शुरू हो गए थे मई में। 2 मई से फॉर्म स्टार्ट हो गए थे भरे जाने बेटा, 2 मई से 25 मई तक फॉर्म भरे गए थे और आपका एडमिट कार्ड 1 जून को आया था, है ना। और एग्जाम जो है बेटा, एग्जाम की डेट जो थी वो 11 जून थी, 11 जून थी, है ना। तो ये बीएससी नर्सिंग का पिछले साल का जो है शेड्यूल था, आप देख सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें कि सर एग्जाम का सेंटर कहाँ पे रहेगा, परीक्षा का केंद्र जो है वो कहाँ पे रहेगा, तो मैं आपको एग्जाम का सेंटर भी जो है वो एक बार दिखा देता हूं कि भाई हमारा एग्जाम सेंटर जो है वो कहाँ पे रहने वाला है, है ना। बिल्कुल जी, एग्जाम सेंटर भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूं, ठीक है। और देखिएगा यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग भी नहीं है बेटा आपकी, हिंदी और इंग्लिश दोनों में पेपर होगा, ऋणात्मक पद्धति लागू नहीं है, किसी भी तरह की नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, डरने वाली कोई बात नहीं है। ये आपके एग्जाम सेंटर है देहरादून के अंदर, श्रीनगर के अंदर, नई टिहरी, गोपेश्वर, हरिद्वार, हल्द्वानी, पिथौरागढ़, अल्मोड़ा, उत्तरकाशी, यहाँ पर जो है आपके एग्जाम सेंटर होंगे। एग्जाम सेंटर इस बार बढ़ाए भी जा सकते हैं। फॉर्म भरने के लिए सर डॉक्यूमेंट क्या चाहिएगा? डॉक्यूमेंट के तौर पर आपकी 10वीं की मार्कशीट की फोटोकॉपी, आपका फोटो, आधार कार्ड की फोटोकॉपी और मूल निवास प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी, बस फिलहाल यही कागज चाहिएंगे।
जो बच्चे ट्वेल्थ में पढ़ रहे हैं वो भी फॉर्म भर सकते हैं और जो ट्वेल्थ पास आउट हैं वो भी फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है कि नहीं? बिल्कुल। तो ये पूरा प्रोसीजर मैंने बता दिया। पेपर जो है, पेपर मैं आपको दिखा देता हूं बेटा, इस तरह का पेपर आएगा आपका, देखिएगा आपके पेपर में ये इस तरह से क्वेश्चन आएंगे। नर्सिंग एप्टीट्यूड के 20, फिजिक्स के 20, केमिस्ट्री के 20, बायो के 20 और इंग्लिश के 20। ये इस लेवल का आपका जो है वो पेपर रहने वाला है। ये आप देख सकते हो, ये इस टाइप का जो है एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आपका रहेगा, एक तरफ इंग्लिश में एक तरफ हिंदी में। ये देखिएगा, ये बेटा इस तरह का आपका जो है एग्जाम का पेपर रहने वाला है। ये नर्सिंग एप्टीट्यूड है आपकी, आगे मैं लेके आता हूं आपकी। इसके बाद में ये देखिएगा, यहां से स्टार्ट हो जाती है आपकी ये फिजिक्स। ये फिजिक्स है, बहुत इजी क्वेश्चन है। देखो आप फिजिक्स के बहुत ही आसान से क्वेश्चन है, ये आपके फिजिक्स के क्वेश्चन है बेटा, बहुत ही सीधे फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा न्यूमेरिकल भी नहीं आते हैं। इसके बाद में ये देखिए आप बायोलॉजी देखिए आप, कितनी आसान है बायो, कितनी आसान है। देखिए डेली जो मैं क्वेश्चन पढ़ाता हूं ऐप के अंदर जो करवाता हूं, उससे बाहर एक क्वेश्चन भी नहीं आता बेटा, ठीक है कि नहीं? बिल्कुल जी। इसी तरह से केमिस्ट्री, केमिस्ट्री का क्वेश्चन तो और भी आसान है, ठीक है ना। इंग्लिश में देख सकते हो आप, ये इंग्लिश है आपकी, है ना, ये इंग्लिश है आपकी बेटा। ये देखिए, तो इस तरह का आपका जो है ये पेपर रहता है। अब देखिएगा SYLLABUS इसका क्या रहेगा। नर्सिंग एप्टीट्यूड का जो SYLLABUS है, नर्सिंग एप्टीट्यूड में क्या पूछा जाएगा देखिए आप। नर्सिंग एप्टीट्यूड में nursing profession in India, various important department in hospital, basic health care, primary health care, national health programme, maternal और child health, health information education and communication technology और बेसिक मेडिकल केयर। हॉस्पिटल के बारे में, हॉस्पिटल में किस तरह से प्राइमरी हेल्थ केयर की जाती है, फर्स्ट एड कैसे किया जाता है एक मरीज का। इसके अलावा हॉस्पिटल में अलग अलग जो डिपार्टमेंट है, ओपीडी, आईपीडी, एनआईसीयू, इसका क्या मतलब होता है। अलग अलग जो डॉक्टर होते हैं हॉस्पिटल में, ऑन्कोलॉजिस्ट है, गैस्ट्रोलॉजिस्ट है, पीडियाट्रिक्स है, गायनाकोलॉजिस्ट है, इसका क्या मतलब होता है, है ना। एक व्यक्ति का नॉर्मल बीपी कितना होता है, नॉर्मल टेम्परेचर कितना होता है, नॉर्मल हार्ट बीट कितना होता है, इस तरह के क्वेश्चन आते हैं, है ना। वेन का क्या काम है, आर्टरी का क्या काम है, है ना। बेसिक बेसिक चीजें आती है। जीएनएम की फुल फॉर्म, एएनएम की फुल फॉर्म, है ना। हेल्थ को लेकर के गवर्नमेंट की जो योजनाएं चल रही है, आयुष्मान कार्ड वाली योजना भी चल रही है, हेल्थ को लेकर के योजनाओं के बारे में क्वेश्चन आता है। अब बच्चों देखो, फिजिक्स, केमिस्ट्री और जो बायो है, इनमें इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों की आएगी। इलेवेंथ की और ट्वेल्थ की फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो आएगी। इस बार एनसीईआरटी ने जो चैप्टर हटा दिए हैं वो नहीं आएंगे, बाकी सारे ही आएंगे। क्लियर है कि नहीं? एनसीईआरटी की पीडीएफ आपके पास होगी, है ना। और अगर बात करें अपन बेटा इंग्लिश की, तो इंग्लिश में केवल ग्रामर वाला भाग आएगा, जैसे कि अगर मैं बात करूं ग्रामर में, वॉइस है, नेरेशन है, टाइप ऑफ क्लोज है, आर्टिकल है, स्पीच है, इसके बारे में आपके क्वेश्चन आएंगे। अनसीन पैसेज छोटा सा दे दिया जाएगा, उससे तीन चार क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे। इस तरह के बेटा इंग्लिश के क्वेश्चन आपके uttarakhand bsc nursing में पूछे जाते हैं। मैं पेपर भी अभी आपको दिखा ही रहा था इंग्लिश का, ये देख सकते हो आप, ये इंग्लिश में इस तरह के क्वेश्चन आते हैं। एक्टिव वॉइस है, पैसिव वॉइस है, इनडायरेक्ट स्पीच का देखो ये क्वेश्चन आया हुआ है, है ना, ये पैसेज आया हुआ है, आप देख सकते हो, ये पैसेज पर है, ये पैसिव वॉइस का क्वेश्चन है बेटा, है ना, आप खुद ही देख सकते हैं। ये देखिए करेक्ट सीक्वेंस सही ढंग से करना है, इसको लेकर के इन्होंने क्वेश्चन पूछा है। और मैं आपको दिखा देता हूं, ये देखिएगा कोई लेटर को लेकर के क्वेश्चन पूछा है इन्होंने, है ना, लेटर राइटिंग को लेकर के कोई क्वेश्चन पूछा गया है, है ना। ये फिर से वॉइस का क्वेश्चन आ गया। इधर बेटा आर्टिकल का क्वेश्चन आया, ए एन दा, है ना, इसमें समरी का कोई क्वेश्चन आया है, है ना। इसके बाद में, इसके बाद में ये आप देख सकते हैं नोटिस पे एक क्वेश्चन दिया है इन्होंने, फिर से पैसेज दे दिया बेटा, है ना। तो इस तरह से ये आपका पेपर है, बहुत आसान, मतलब कि पेपर इतना इजी है बच्चों, जो पढ़ने वाला बच्चा होगा ना वो तो बड़े आराम से इस एग्जाम को क्रैक कर लेगा, है ना। बिल्कुल जी, ये पूरा सिस्टम है। बाकी बच्चों ये पीडीएफ है पूरी syllabus की आपकी, इलेवन ट्वेल्थ में फिजिक्स केमिस्ट्री बायो के सारे के सारे चैप्टर जो है आपके पूछे जाएंगे, जैसे कि मात्रक है, मापन है, सरल रेखीय गति, समतल में गति, गति के नियम, कार्य ऊर्जा, है ना, शक्ति, फिर आपके कणों के निकाय और घूर्णी गति, गुरुत्वाकर्षण, है ना। इसी तरह से ठोसों के यांत्रिक गुण, विरलों के यांत्रिक गुण, द्रव्य के तापीय गुण, ऊष्मा गति की अणुगति सिद्धांत, है ना, दोलन, तरंग, इस तरह से फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायो है, सारे के सारे चैप्टर जो हैं आपके पूछे जाएंगे बेटा, ठीक है कि नहीं है? बिल्कुल जी। तो ये है uttarakhand bsc nursing. तो uttarakhand bsc nursing में मेरे प्यारे साथियों एनसीईआरटी का जो नया syllabus आपको पता है, जो फिजिक्स केमिस्ट्री का आया है, जिसमें कुछ चैप्टर हटा दिए गए हैं, जो चैप्टर हट गए वो नहीं आएंगे, बाकी चैप्टर फिजिक्स केमिस्ट्री बायो के आएंगे। इंग्लिश में मैंने बता ही दिया, active voice, passive voice, suffix, prefix, synonyms, antonyms, clause, active voice, passive voice, है ना, स्पीच, है ना। इसके अलावा नॉर्मल एक, एक आध क्वेश्चन कोई लेटर से रिलेटेड और दो क्वेश्चन आपके अनसीन पैसेज पे आ जाएंगे, दो तीन क्वेश्चन, बस इंग्लिश के बीस ही तो क्वेश्चन आते हैं। नर्सिंग एप्टीट्यूड के बारे में मैंने syllabus पूरा आपको बता ही दिया है ना, बिल्कुल। और बाकी आपको कंप्लीट तैयारी करनी है ना बच्चा, आप विजय एजुकेशन से जुड़ जाओ, बाकी चीजें आप जो है छोड़ दो, आप विजय एजुकेशन के साथ जुड़ो, पेन और दो रजिस्टर ले लो, हम जितना पढ़ाते हैं उसका नोट्स बनाते रहो, पढ़ते रहो। अभी भी चार महीने आपके पास में, बड़े आराम से सिलेक्शन हो जाएगा। चार महीने से भी ज्यादा का टाइम आपके पास है बच्चा। फिर जब समय निकल जाएगा फिर पछतावा होगा बेटा। फीस बहुत कम है, फीस ज्यादा नहीं लग रही है, लेकिन मेहनत हम बहुत ज्यादा करेंगे, मिल करके पढ़ेंगे और आगे बढ़ेंगे। इस बार अगर बच्चों संकल्प लेना चाहते हो, अगर आपकी और आपके मम्मी पापा की जो तैयारी है, जो मेहनत है, ठीक है, उसे सफलता में बदलना चाहते हो, उन्होंने जो आपको पढ़ाने के लिए, उन्होंने आपको यहां तक पहुंचाने के लिए जो प्रयास किया है, उस प्रयास को अगर आप डबल करना चाहते हो तो यह सही समय है बच्चों, शुरू हो जाइएगा, मेहनत करनी शुरू करिएगा। uttarakhand bsc nursing 2024 के अंदर उत्तराखंड के गवर्नमेंट कॉलेज में आपका एडमिशन होना चाहिए। टॉप गवर्नमेंट कॉलेज में आपको गवर्नमेंट पढ़ाएगी चार साल तक बिल्कुल फ्री में, नाम मात्र की फीस लगती है। गवर्नमेंट आपको स्टडी भी करवाएगी और स्टडी होने के बाद गवर्नमेंट आपको पेमेंट भी देगी और नौकरी भी देगी। ऐसा कोर्स है बीएससी नर्सिंग। बस मैं इतना ही कहना चाहता हूं, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। Thank you.